मंगलवार की शाम मीरापुर्ठाने के S.I. रविंद्र सिंग, S.I. यूनुस खान और S.I. अमरपाल शर्मा पुलिस टीम के साथ शेत्र की समलहेडा नहर पटरी पर वाहन चकिंग कर रहे थे इसी दोरार उन्हें कुतव्पूर-Nahir-Pakteri की और से आ रही एक बाइक पर सवार दो संद्ग दियोवक आते दिखाए दिये जिने पुलिस ने रुकने का इशारा किया तो उन्हों ने पुलिस कर्मी उपर फायर कर दिया जिसमें कई पुलिस कर्मी बाल बाल बच गए वहीं फायर करके बाइक सवार बदमाशों ने बाइक को जटवारा पटरी के और दोड़ा दिया जिस पर पुलिस ने बदमाशों का पीछा करते हुए जबावी फाइरिंग की जबावी फाइरिंग में पुलिस की एक गोली बाइक सवार एक बदमाश के पैर में लग गई जिससे बदमाशों की बाइक अन्यंत्रित होते हुए पट्री पर किनारे पर चागिरी जिस पर पुलिस ने घायल बदमाश को दबोच लिया जबकि उसका एक साथी जंगल के रास्ते फरार होने में कामियाब हो गया पुलिस को पकड़े गए बदमाश के पास से करीब देड़ महीने पूर्व कुतुपुर से चोरी किया गया एक इन्वर्टर एक तमंचा 315 बोर एक खोका कार्तूस और दो जिन्दा कार्तूस है तेक स्प्लेंडर प्लस वाइग बरा मत हुई पुलिस के अनुसार घायल बदमाश ने पुलिस को पूस्ताच में अपना नाम जावेद उर्फ शोभी पुत्र नफीस निवासी कृशनापुरी कोतवाली नगर मुजफर नगर बताया इंस्पेक्टर संतोष त्यागी ने बताया कि गरफतार बदमाश बेहद ही शातर किस मका बदमाश है इसने करीब डेड़ महिने पूर्व अपने साथियों के साथ मलकर ग्राम कुतवपुर निवासी साजित की दुकान से इंवर्टर बैटरी चोरी की थी और ये कांधला से गैंस्टर में वांच्छिट चल रहा है इसके खिलाफ मुजफर नगर ने थाना मीरा इसके बारे में यह भी पता चला कि कुतवपुर में चोरी हुई थी इंवर्टर की वो इससे बरामत हुई है एक मुटसाइकल बरामत हुई है सोरी की दूसरे से एक तमच्छा बरामत हुआ है और कार्तुस बरामत हुआ है कि तरक्या कोई सब्सक्राइब है इनाम के बारे में जानकारी की जारी है